हालो इस्टूडेंट्स बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का PBR स्टेडी में तो बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि सुबा आठ बज़े से हर दिन आप पढ़ते हैं क्लाइफ 10th की NCRT Mathematics तो इसी करम में आज हम आपके सामने उपस दिते हैं इकसर साइज आपका 4.3 यानी प्रिस्नावली 4.3 सवाल नमबर 4 बहुत ही आसान है ये कहानी नुमा सवाल है आपकी जो दिन चर्या है उससे कुछ थोड़ा बहुत मिलता जुलता है देखिए यहाँ पर बात हो रही रहमान की रहमान एक परकार का लड़का है कोई एक बेगत का बेउतकरम और अब से 5 वर्स बाद आएंव के बेउतकरम का योग एकवड़ा 3 है मतलब आप समझो सवाल पूरा है कि कुछा दूरा है करा 3 वर्स पूर्ब तो रह्मान की आयू का बेउतकरम और अब से पांच वर्स बाद आयू के बेउतकरम का योग जो है वो एक बटा तीन है सवाल ऐसे ही तो दिया है ना बच्चा तीन वर्स पूर्ब रह्मान की आयू का जो बेउतकरम है और अब से पांच वर्स बाद आयू के बेउतकरम का यो आज वो कितने साल का है तभी तो हम बता पाएंगे कि वो तीन साल पहले कितने साल का था या फिर पांच साल बाद कितने साल का हो जाएगा जैसे मान लिजिए कि हम मानते हैं आपकी आयू आज पंदरा साल है तो हम ये भी मान सकते हैं कि आज से तीन साल पहले आप बारफाल के थे या थी है ना और हम ये भी समझ सकते हैं कि आज से 5 साल बाद यानि 2025 में आप 25 साल की हो जाओगी या हो जाओगे सही है ना तो हम क्या करेंगे हम लिखेंगे यहाँ पर जिसकी पूछा है माना लिखो माना रह्मान की वर्तमान आयू लिख लो रह्मान की वर्तमान आयू बराबर मानलो बच्चा क्या मानोगे यक्स वर्स फटा फट जल्दी फे लिखो कह रहा था कि उसकी तीन वर्स पूर्व रह्मान की जो आयू का बेउत करम था उसका और पांच वर्स बाद जो आयू का बेउत करम था दोनों का योग एक बटा तीन है तो बच्चा क्या करोगे लिखोगे तीन वर्स पूर्व रह्मान की आयू तो भईया तीन वर्स पहले वो कितने फाल का रहा होगा अगर आज पंदरा फाल का है तो तीन वर्स पहले वो पंदरा माइनस तीन बराबर बारा का रहा होगा बताओ ये सही है कि नहीं अगर आज पंदरा का होगा तो तीन वर्स पहले वो बारा फाल का था यनि अगर आज यक्स का है तो 3 वर्ष पहले वो यक्स माइनस 3 वर्ष का था समझ गए न बच्चा अब लिखो 5 वर्ष बाद 5 वर्ष बाद रह्मान की आयू तो 5 वर्ष बाद कितना होगा सिंपल सी बात है सोचो कि अगर वो आज 15 साल का है तो 5 वर्स बाद ये 15 प्लस 5 बराबर 20 साल का होगा कितने साल का होगा भया? 20 साल का होगा न यानि हम कह सकते हैं कि X प्लस 5 वर्स कितना सब समझ में आ रहा है न यानि आज उसकी आई व यक्स वर्स है तो 3 वर्स पहले X-3 थी और 5 वर्स बाद X प्लस 5 वर्स होगी अब हम करेंगे according to this question या फिर according to the question अब प्रफना अनुसार करेंगे देखिए हमारे पास जगह कम है अगर आप कहें तो मैं मिटा दू पूरा question और मैं उपर हल कर देता हूँ सवाल तो आप देख लिए हो जल्दी करिए आगे बढ़ते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अभी हमें सिर्फ चीजें ग्यात हुई हैं अब हम लिखेंगे थोड़ा सा आपकी आसानी के लिए दो चाल लाइन और बढ़ा देता हूँ मैं अब लिखेंगे तीन वर्स पूर्व की आयू का बेउतकरम क्या होगा आयू का बेउतकरम देखो बेउतकरम का मतलब होता बच्चा उल्टा क्या होता है बेउतकरम मतलब होता उल्टा तो तीन वर्स पहले जो आयू थी एक्स माइनस थी अभी आई थी तो यक्स माइनस थ्री देखो पहले समझ लो यहाँ पे यक्स माइनस थ्री ये तीन वर्स पहले आयो थी तो ये जो लिखा है एक्चुली इतना लिखा है बोलो हर किसी के नीचे वन छिपाया जा सकता है न तो बेउतकरम का मतलब होता उल्टा जैसे अगर मैं 6 बटा 7 का बेउतकरम बोलू तो 7 बटा 6 होगा यानि उपर जो हो जायागा वो हर हो जायागा नीचे अंस हो जायागा ये मतलब होता बेउतकरम का मतलब उल्टा तो वैसे इसका जो उल्टा हो जाएगा बच्चा तो 1 upon x minus 3 वर्स हो जाएगा समझ में आया ना ये 3 वर्स पहले की आयू का बेउतकरम है आगे इसी करम में एक और चीज हमें चाहिए वो क्या है करा कि अब से 5 वर्स बाद की आयू का बेउतकरम जो है तो 1 upon x plus 5 क्यों पता है क्योंकि जो 5 वर्स बाद की आयो थी x plus 5 वर्स थी तो उसका उल्टा कर देंगे बेउतकरम हो गया ये दो लाइन लिखने से थुड़ा सा आसान हो जाएगा आपको लगाने में अब हम करेंगे परसना अनुसार according to the question आप इसे जल्दी से लिखलो फटा पट देर मत करो बहुत से बच्चे जो है नोट नहीं करते हैं वो किवल देखते रहते हैं मजा नहीं आती है बच्चा ठीक है जल्दी करो हो गया ना इतना अब हम आगे चलते हैं देखिए साइड में जगा है तो मैं लगा देता हूँ लेकिन थुड़ी कम जगा है लिख लो हो गया चलिए आप चलो प्रसना अनुसार करके हम इसको हल कर लेंगे जैसे जैसे कहा वैसे कर लेते हैं तीन वर्स पूर्व की आयू का जो बेउतकरम है उसका योग और पांच वर्स बाद की जो आयू का बेउतकरम है दोनों का योग करने पे एक बटा तीन आता है यानि कि वन अफान यक्स माइनस तीन और धन वन अफान यक्स प्लस पांच करने पे बच्चा एक बटा तीन आता है ये रियल सवाल है इसी को ह में calculation करना है और आगे बताना answer क्या आएगा चलिए मैं इसको हल करता हूँ cross multiple करोगे आपको पता है तिर्षा गुड़ा करना तो x plus 5 का गुड़ा जब 1 में करोगे तो x plus 5 आएगा x minus 3 का गुड़ा जब में करेंगे तो x minus 3 आएगा अब यह आपस में गुड़ा होगा तो x minus 3 and x plus 5 equal 1 upon 3 होगा इतना बात पकी नबत चलो इसमें किसी को कोई डाउट नहीं है जल्दी छाप लो फटा फट उसके बाद हम आगे चलते हैं जल्दी लिख लो चलो साइड में करवा देता हूं यह लो इधर जगा है ना चलो इधर जगा तो थोड़ा कम है लेकिन मैं करवा देता हूं देखो अब कि इसके बाद मैं यहाँ देखो इज़र साइड बे समझ लो अब क्या करोगे इनका अपस्ने मल्टीपल कर लो बेंसमें बूड़ा करो यहाँ पर देखना वहाँ के बाद मैं यहां कर रहा हूं एकस का पहले एक चीट देखो यहाँ पर अगर कोश्टक खोलोगे तो चिंदे में कोई फरक नहीं पड़ेगा तो यह एक्स में एक्स जूड़ जाएगा थोड़ा का मैं साट कर देता हूं तो बच्चा यह दो एक्स हो जाएगा याद रखना जब चिंदे खोल दोगे कोश्टक ब्रेकट तो यह ऐसे उतर जाएंगे X plus 5 plus X minus 3 हो जाएगा अब 1X जूड़के 2X हो गया प्लस का 5 minus का 3 घट जाएगा तो प्लस का 2 आएगा थीक हैं यह आपका उपर आला हो गया नीचे का आप announcement करोगे एक दूसरे में X का 1 करोगे बच्चा तो X का 1 sq arise हो जाएगा और प्लस X का 5 में करोगे तो 5 Xा इसतरा से minus 3 का X में करोगे तो माइनस 3X और यह माइनस 3 पचे 15 समझते चलो माइनस का 15 इक्कॉल वन अपान 3 देखो यह आपका पहली लाइन एक हो गई ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए X का स्कॉर प्लस 5X माइनस 3X और धन का 15 नहीं रिड का 15 ठीक है इतना सब करेंगे बच्चा लोग देखो हमें यहां पर क्या करना इसको प्लस माइनस कर लेना है जो भी आएगा जोड़ गटा लेंगे चलो ठीक है कर लेते हैं उपर अगर आप देखो तो 2X प्लस दो बचाएना यहां पर कुछ कटे पिटेगा क्या अध्यान देना क्या होगा समझे न यह प्लस माइनस घड़ जाएगा फाइनल में मैं एक लाइन और लगा सकता हूं 2X प्लस टू अपान यक्स का स्क्वाइर प्लस माइनस घड़ के आएगा तो 2X माइनस का 15 बराबर का एक बटा 3 यह होगे आपका क्या नेक्स लाइन यह मिश्टेक न करो अब तीर्शाग उड़ा करोगे मैं उधर साइड फिर से हल करूँगा रखना तरीका समझना पहले मैंने इधर लगाया है इधर लगाने के बाद मैंने इधर लगाया है और फिर अब मैं यहा चल रहा हूं अगर आप वीडियो को स्टार्टिंग से देखोगे सिस्टम से तो अच्छे समझ में आएगा कैसे कैसे मैंने क्या क्या किया अगर बीच में देखोगे तो कुछ ना पलने पड़ेगा फिर नहीं जान पाओगे कि यह इधरे का उधरे कैसे लग गया फिर ऐसे कंफ्यूज रहो गे ठीक ना इसलिए वीडियो को इमानदारी से देखो पूरा तिरचा गुड़ा करोगे तीन का पूरे में कर लोगे इसका पूरे में कर लोगे तो बच्चा यह हो जायाएगा यह एक्स का स्कौाइर प्लस डो एक्स माइनस का पंदरा बराबर तीन का इसमें कोई हरानी की बात नहीं न यह हो जायेगा एक्स का स्कॉयर प्लस दो एक्स माइनस का छे एक्स माइनस 15 माइनस का 6 बराबर 0 इसमें कोई डाउट नहीं कोई डाउट नहीं न बता देना अगर कोई डाउट होगा तो नहीं संकोच ये प्लस माइनस तो यक्स का स्क्वाइर प्लस ये 4 एक्स और ये माइनस और माइनस जुड़ जाएगा 15-16 बराबर 0 गुड़ा करने पर क्या आए बच्चा 11 आजाए और घटाने पर 4 आजाए ऐसा कोई हम दो फैक्टर करेंगे अब हमें क्या करना इनके गुड़न खंड कर लेने है ठीक है ना ये तो आपको बहुत अच्छे से पता है पूरी तरह से आप परचित हो इनसे कोई भी अंजान बंदा नहीं है इसमें गुड़ा करने पर एकईस आए गटाने पर क्या आए गटाने पर आजाए बच्चा चार चलिए हो जायागा वैसे बोर्ड बहुत बड़ा है लेकिन मैंने सिस्टम से नहीं उच किया नहीं तो बहुत जगा थी अब हम हल कर लेते हैं समीकरण को हल करना सबको आता है यहां क के बाद हम फिर यहां आ गए समझ रहे हो ना कैसे कैसे कहां कहां लिख रहा हूं तो यक्स का स्कॉयर प्लस बच्चे कमेंट करने में नाम नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि टाइम बहुत कम है भाई मिस्टा नानंत दुरूब आकृती संधिया मैं देख पा रहा हूं सबको त यह 7-3 into x- 21 같은 समा बराबर 0 वहाई साथ से 3 कता होगे 4 आ जाएगा 7 का 3 में गुडा करोगे 10 कि झाएगा तो यह फा tighter कि स्वायर प्लस 7 etcetera X-3 X-21 equal 0 इसमें common लोगे X तो X plus 7-3 common लोगे X plus 7 equal 0 final में X plus 7 and X minus 3 equal 0 आएगा तो बच्चा X की बाईलू 3 आएगा और X का बाईलू 7 आएगा लेकिन जो 3 आएगा वो बच्चा किस में आएगा X plus में आएगा जो 7 आएगा वो किस में आएगा माइनस में आएगा देखो इसमें कुछ mistake हो रहा है या कुछ गडबड हो रहा है देखो कि सब सही है ध्यान दो देखिए अब परसुना अनुसार क्या कह रहा है जैसे कहरा सवाल में उसे कर लेंगे है फिरubers questa g conservative मी इन्लिकन के सब्सक्राइब का तो बच्छाилась हो जाएँगे एक्स प्लस फाइव का मल्टिपल होगा एक्स प्लस फाइव हो जायेगा इसका गुड़ा वन में होगा एक्स माइनस थीन का इसमें होगा एक्स माइनस थीन यतना हो जायेगा और इनका आपस में गुड़ा हो जायेगा चुकि आपको भिन हल करना आता इसलिए में जादा नहीं बता रहा हुआ इतना सबको पता है ना बच्चा लोग देखो एक बात और ध्यान दो इसका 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 इसमें गुड़ा हुआ लेकिन बीच में जो चिन था वो प्लस का वैसे ही रहेगा प्लस का चिन यहां रहेगा इक्वाल और पांद तीन इतना ठीक है अब यह चीज हम यहां आल करेंगे आप ध्यान देना जब यह कोश्टक खुलेगा तो एक्स एक्स जुड़के दो एक्स हो जायाएगा बच्चा लोग घंधन पांच एक्स ठीक है अब जब माइनस तीन का गुड़ा एक्स में होगा तो माइनस तीन एक्स और माइनस पंदरा एक्वाल एक बटा तीन यह ठीक है ना इतनी कहानी इसमें तो कोई डाउट नहीं न चलिए अब हम इसको ऐसे लिखते जाएंगे नीचे जैसे भी है टू एक्स प्लस का टू नीचे क्या लिख होगे बच्चा ये प्लस माइनस ये यक्स का स्क्वायर और प्लस दो एक्स माइनस का पंदरा बराबर एक वर्टर सीम इतना में कोई डाउट किसी को हो तो बता दो जल्दी से मिश्टर सौरब जी समझ में आ रहा है प्रियंका अनुभो सभी को आ रहा है ना लिखते जाओ फटाफट अब मैं इधर साइड का मिटाओंगा फर्च साइड का उधर साइड का इधर लाके हल कर दूंगा अब ध्यान दो आप लोग हमारे पास हल करने के दो तरीके हैं दो ज खेक्स और तीन का दो में छे तो यह हो जाएगा छे एक्स धन छे बराबर इतना पक्का इसको पूरे को मल्टिपल कर दो वन में तो यह वैसे रहेगा जैसा है यक्स का इसकुएस का टू एक्स और माइनस का पंद्रा इसमें किसी को कोई डाउट नहीं कोई डाउट है तो अब यह चाहूं तो ऐसे ही रहने दूं लेकिन इसको में दूइगात समिकरण के रूप में लिखूंगा ठीक है तो मैं पहले एक्स का स्कॉयर पहले लिखूंगा इसको इधर ले आओ माइनस एक्स का स्कॉयर हो जाएगा चूकि इधर आएगा तो इसका भी चिन्ह बदल जाएगा माइनस दो एक्स यह इधर आएगा तो बच्चा यह प्लस 15 हो जाएगा मतलब समझ रहा हूँ ना बराबर के उधर से इधर आ रहा है सब ये इफ लिए इन सब ही के चिन्ना बदल गए और ये जैसे हैं इनको इधर ऐसे उतार लो ये देखो मैं वैसे लिख दे रहा हूँ पलस का ये 6x और पलफ का 6 बराबर जीर अब ध्यान दीजिए आप लोग मैंने कुछ नहीं किया उधर का सारा इधर ले आया इधर वाला इधर ही रहने दिया अब ये x का स्कॉर का कोई जोड़िदार नहीं है माइनस 2x का देखो जोड़िदार है क्या है बज्या ये है बच्चा चार 6x ना एक प्लस है एक माइनस दोनों जुड़ेगा तो क्या होगा जुड़ जाएगा सीधी सी बात है प्लस माइनस जुड़ेगा तो घटेगा मतलब जुड़ेगा नहीं एक चिन जो है आसमान है तो धन 4x आएगा चूकि ये इसका चिन बढ़ा है आप सजातिये भी जातिये जब च्टर्टिंग में माइनस होता है तो माइनस वन से दोनों तरभ गुड़ा कर देंगे तो तो सारे चिन बदल सुरो इधर साइड तो जीरो ही रहेगा चुकि जीरो में चाहे माइनस से गुड़ा करो चाहे प्लस से कोई फरक नहीं पढ़ता है वैसे निर्जीव है वो है ना अब यह हो गई आपके नहीं कहानी गुड़ा करने पर माइनस का क्या आए 21 आए और जोड़ने पर 4 आए चलो अब हम इधर साइड में हल करेंगे ध्यान देना इसको लाके इधर कर लो आपको पता होगा गुड़ा करने पर है cord next spot 有 साथ में से अगर तीना गटा होगे चार एक सेयर यह को जाएगाançतों मइनस चार की जगाह पर लिख लो साथ ऐक सुक आए माइनस यह साथ एक स्वायर माइनस सथ एकोश्डा होले तो यह तीन एक सो जाएगा और यह Μाइनस का करने किस बढाबर लोगे बच्चा तो X-7 बचेगा बराबर 0 यक्स का मान यहां 7 आएगा और यक्स का मान यहां माइनस 3 आएगा यह आपको पता होगा बहुत अच्छे से दोनों को अगर एक-एक बारी बारी 0 के बराबर करोगे तो है ना मैंने एक लाइन it कर दिया है ये लो मैं उसको भी नहीं करता हूं जाने तो e- e-axx-7 आयंड e-axx-3 यही आएगा ना बच्चा तो e-axx बराबर एक मान जो है अब 7 आएगा और एक मान क्या आएगा माइनस थी आएगा अब हमें क्या करना है हमें वो देखना है हमसे कहा था कि भाईया उसकी आयो वर्तमान आयोयद कीजिये रह्मान की तो आप यह सोचो कि किसी की आयोय माइनस में तो खोगी नहीं कि रह्मान वर्तमान में माहीन सीरा हो तीन साल का है यह रिड्रात्मक हो गया हूँ tain No क कोई बच्चा तो रिरात्मक होगा नहीं इसलिए हम एक्स काद माइनस मान नहीं लेंगे पॉजिटिव वाला मान लेंगे यानि हमें मिल गया अतारह्मान की वर्तमान आयो एक्स बराबर साथ वर्स कितने वर्स साथ वर्स यह आपका उत्तर हो गया बात समझ में आई न तो ब पर आपको नंबर दिखाया गया है उसको नोट कर लीजिए उस पर संपर करिए आपको बड़ी-बड़ी और सारी कलासे दिया जाएगा वाट्स आप ग्रूप में जोड़ दिया जाएगा कोई भी डाउट है निस्वंकोच हमसे बताइए जैसे जैसे बच्चे बढ़ेंग और घर पर पढ़ाई करते रहिएगा बच्चा लोग मिलते हैं फिर जैहिंद